Assalamualaikum, good morning, good afternoon and good evening. कैसे हैं प्यारे प्यारे व्यूअर्स? सो, आज मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ gulab jamun की रेसिपी। बहुत ही आसान और इंस्टेंट बनकर तैयार हो जाएगी। तो चलिए देख लेते हैं इसको कैसे बनाया है। तो मैंने लिया है सबसे पहले एक पैन और पैन में ऐड करी हूँ मैं दो ग्लास पानी और इसमें ऐड करेंगे हम हाफ़ टी स्पून इलायची पाउडर और चुटकी भर सैफ़्रॉन, जिसे हम केसर या ज़ाफ़रान भी कहते हैं, और चार बड़े चम्मच के हिसाब से हम ऐड कर रहे हैं यहाँ पे शुगर। और इन सभी को हम पाँच मिनट तक हाई फ्लेम पर पकाएंगे जब तक ये चाशनी हमारी थोड़ी चिपचिपी नहीं हो जाती। तो इसको कर देते हैं मिक्स और हाई फ्लेम पर इसको पकने के लिए फाइव मिनट्स के लिए रख देते हैं। चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। तो यहाँ पर लिया है मैंने दस से बारह ब्रेड स्लाइसेस और इसे मैं सीज़र की हेल्प से किनारे इसके कट कर रही हूँ। किनारों का यूज़ हम रसगुल gulab jamun में नहीं करेंगे। तो अगर आपके पास नाइफ़ है तो आप नाइफ़ से भी इसको कट कर सकते हैं। तो देखिए सभी पीसेस अच्छे से कट हो चुके हैं। अब इनको हम मोटे-मोटे टुकड़ों में ऐसे तोड़ लेते हैं और इसका हमें एक बैटर बनाना है, एक डो बनाना है। जिस तरह हम घर में गेहूं का आटा गूंथते हैं सेम वैसे ही हमें इसका एक डो तैयार करना है। मिल्क पाउडर ऐड करेंगे इसमें और प्योर घी और थोड़ा सा दूध। दूध हमें थोड़ा ही ऐड करना है और पहले हम इसे एक डो की तरह गूंद लेंगे, जिससे यह आसानी से जब हम इसको राउंड शेप दें तो यह आसानी से राउंड शेप में हो जाए। तो देखिए हमें दूध की क्वांटिटी इसमें बिल्कुल हिसाब से रखनी है, वरना तो हमारी जो ये ब्रेड है वो गीली हो जाएगी। तो हमें धीरे-धीरे करके दूध को इसमें ऐड करना है। इसके बाद ऐड कर देंगे हम वन बड़े चम्मच के हिसाब से देसी घी और एक बड़े जो कप होता है मेजरिंग कप, उसके हिसाब से हम इसमें ऐड कर देंगे मिल्क पाउडर। और इन सभी से हम गूंद लेंगे, अपने डो को तैयार कर लेंगे, ब्रेड के डो को। तो देखिए डो बहुत अच्छे से हमारा गूंद चुका है, जैसे नॉर्मली हम घर में आटा गूंदते हैं सेम वैसे ही हो चुका है। और एक साइड हमारी चाशनी तैयार हो गई है। तो देखिए थोड़ी चिपचिपी भी हो गई है। अब हम फ्लेम को बंद कर देते हैं और इसे हल्का सा हम ठंडा कर लेते हैं। अब चलते हैं हम इसको फ्राई करने की तरफ, गुलाब, gulab jamun को फ्राई करने की तरफ चलते हैं। तो देखिए बिल्कुल भी हमारे जो हमने डो तैयार करा था वो बिल्कुल हाथ में नहीं लग रहा है। और सिंपली इसके छोटे-छोटे पीस लेने हैं और इसे राउंड शेप में हमें करना है और फिर इस, इसको करेंगे हम ऑयल में फ्राई। तो मैं ले रही हूँ यहाँ पे देसी घी, आप चाहे तो रिफाइंड ऑयल में भी इसको फ्राई कर सकते हैं। और gulab jamun देखिए बनाना कितना आसान है, एकदम बनकर तैयार हो जाते हैं ये हमारे gulab jamun. और किसी गेस्ट के सामने अगर आप इसको रखेंगे तो वो गेस्ट भी यकीन नहीं कर पाएगा कि आपने इन gulab jamun को घर पर बनाया है। तो सभी पीसेस को मैंने बना लिया था, रेडी कर लिया था। इनको करेंगे हम मीडियम फ्लेम पर फ्राई और जब ये एक साइड से गोल्डन ब्राउन हो जाएंगे तो बिल्कुल आराम से इनकी साइड को चेंज कर लेना है, because ये ब्रेड के बना रहे हैं हम gulab jamun तो ये फट भी सकते हैं। तो बिल्कुल आराम से इसकी साइड को चेंज करना है और जब ये दोनों साइड से गोल्डन ब्राउन हो जाएं तो इनको हम बाहर निकाल लेंगे।
और बस सिंपल इसे चाशनी के अंदर डाल देना है और 10 से 15 मिनट के लिए इसे ढककर रख देना है। तो ये जो हमारे gulab jamun है ये अंदर तक जो हमने चाशनी तैयार करी थी इसका रस, उससे थोड़े मोटे भी हो जाएंगे और सॉफ्ट भी। रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे comment में ज़रूर बताएं। चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और Bell icon को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। फिर से लेकर आऊँगी आप सभी के लिए ऐसे ही मज़ेदार रेसिपी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।